लोकसवा चनाओं से पहले जातिये जन्गरना का मुद्दा काफी गरम होता जड़ा है वहीं बिहार में नितीश और आर्यडी गर्णबंदन सरकार जातिये जन्गरना को लेकर मंदूरी भी दे चुके हैं यूपी में समाजबादी पार्टी लगातार इसकी मांग कर रही है वहीं बीजेपी इस मुद्दे पर जहां फूख फूख कर कदम रख रही है वहीं बीएसपी में इसमें छुपे पॉलिटिक्स माइलेज को हासिल करना चाहती है यही बज़ा है कि बसपा सुप्रीमो मयावती ने जातिये जंगरना को लेकर बड़ा बयान दिया है अभी बार को उन्होंने सोचल मीडिया पर टिविट करते हुए कहा कि कांगरेस द्वारा रायपूर दिवेशन में जातिये जंगरना बा प्राइवेट सेक्टर में आरक्षण आधी को लेकर कई बाते चलावा तता घोर चुनावी स्वार्त की राजनिती नहीं है तो क्या ह क्योंकि सत्ता में होने पर कांगरेस ठीक उसका उल्चा ही करती है बीजी पी पी रवया ऐसा ही छलावा लगातार कर रही है वस्पा प्रिमुक ने कहा कि साथ ही परुद्धिती में आरक्षण के चर्चित बा महत्यपूर मुद्द्यों को लेकर कांगरेस बाभाजपा पापा को आगे करके संबंदित बिलको संसद में पारित नहीं होने देने के जाती बाद शल्यंद को भला कौन भुला सकता है जिसका अती दुखदवा दुरभाजपूर परिवाम इन बर्गों को आज तक भुगत्ता पड़ रहा है बेस्पी चीप मायवती ने कहा कि उन्ह सरकारी नौकरियों वा सिक्षा में इन बर्गों का आरक्षण लगबक निश्करिये एबम निश्परभावी वन गया है तता उनकी आरक्षण सीटे बरसों से खाली है जबकि EWS का नया लागू कोटा सरकार मुस्तैजी से भरती है अता हर इस तर पर साबधानी जरूरी है ए अठात अच्छे वक्त में अन वर्गों को भी पूरा महत्वबा सत्ता से बाहर होने पर बुरे वक्त में उनकी याद बाउनके वोट के लिए घड़याली आंसू बहाती है दरसल कांग्रेस का 85 वा अधिवेशन बीते सत्ता हुआ है ये अधिवेशन 36 गड़ के रायपुर म में आरक्चर सहीत कई मुद्दों पर बयान दिया था जिस पर अब ब्यस्पी चीफ मायवती की प्रतिक्रिया सामने आई है बता दें के सफ़ा पिर्मुक अकलेश जादब ने कुछ दुन पहले विदास्वा में जाती जन्रणा का मुद्दा उठाकर मुद्दे को हवा दे दिये इसके बाद मायवती भी लगातार इस मुद्दे पर बयान जानी कर रही है दरशाल उन्हें पता है कि पिछलों कोई इस्तला राजनिती में उन्हें जगा बनानी होगी यदि ऐसा करने में वैं नाकाम रही तो दलित बोर्ट बैंक के भरोसे एक बार फिर उन्हें सिय करना को लेकर एक फिर एक बार फिर से ही है